हाँ भाई, क्या हाल है? क्या करना है इस वीडियो पे? डॉक्टर स्ट्रेंज एम का review देखने? हाँ मैं वही करूँगा, बट उससे पहले अपना इंट्रोडक्शन तो दे दूँ। मैं हूँ एच और तुम देख रहे हो Boys Of Hood. ये हमारे चैनल का पहला movie review है। I know थोड़ा लेट है, बट हम बारहवीं के स्टूडेंट्स हैं, हमारा बोर्ड चल रहा था, थोड़ा सा तो रहम करो, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखो। और रही बात डिस्क्लेमर की, तो मैं तुम्हें पहले ही बता दूँ, अगर तुम marvel के कट्टर फ़ैन हो तो मेरी बातों को ज़्यादा दिल पर लेने की ज़रूरत नहीं है। मैं मूवी से थोड़ा बहुत डिसअपॉइंटेड हुआ था, बट ऐसा नहीं कि मैं मूवी के सारे फ्लॉज ही बताऊंगा, मैं थोड़ी अच्छाई भी बताऊंगा। देखो, विधि का विधान है, पहले इज्जत है तो फिर बाद में अपमान है। सिर्फ इतना जान लो कि ये मेरे व्यूज़ हैं, हो सकता है तुम्हारे व्यूज़ अलग हों, तो इन इधर उधर की बातों को इधर उधर करे review की तरफ बढ़ते हैं। इंट्रो चला दे भाई।
ਮੁੰਦਰੀ ਬਣਾਈ ਫਿਰੇ ਤੇ ਵਿੱਚ ਨੱਗ ਜੜਵਾਈ ਫਿਰੇ।
चश्मा हटाने का मन तो नहीं है, पर चलो हटा देते हैं। तो देखो भाई, पहले थोड़ा इज्जत से मूवी की अच्छाई कर देते हैं। सबसे पहले सैम राइमी की डायरेक्शन। भाई को इस बंदे को कंधे पर उठा के पूरी गली का चक्कर लगवाओ, क्या मूवी डायरेक्ट की है, मज़ा आ गया। अगर तुम सैम राइमी नाम से अवगत नहीं हो तो भाई स्पाइडरमैन टोबी मैगवायर वाली देखो ना जाके, तीनों की तीनों मूवी सैम राइमी ने डायरेक्ट की है और क्या डायरेक्शन है भैया। अच्छा हुआ marvel ने सैम राइमी को ही ये मूवी डायरेक्ट करने के लिए दी। I don't know अगर किसी और डायरेक्टर को दे देते तो इस मूवी का क्या हाल होता, क्योंकि इस मूवी का प्लॉट थोड़ा सा वीक लगा मेरे को। देखो पूरी मूवी के दौरान तुम्हें ऐसा फील होगा कि डायरेक्शन बहुत ही अच्छी जा रही है। मूवी की दूसरी अच्छाई पर आए तो वो होगी हमारी elizabeth olsen wanda जी की एक्टिंग। भाई तुम एक्सपेक्ट भी नहीं कर सकते कि wanda इतनी ज़्यादा ब्रूटल हो सकती है। तुम जितना एक्सपेक्ट करके जाओगे कि wanda इतनी ब्रूटल होगी, wanda उससे कई गुना ज़्यादा ब्रूटल निकलेगी। और हाँ, ये कोई स्पॉइलर नहीं था, मूवी में wanda सबकी बैंड बजाने वाली है। wanda का स्क्रीन टाइम कुछ ज़्यादा ही है, तो मैं मूवी के बीच में तो ऐसा लगेगा कि मूवी का नाम Doctor Strange in the Multiverse of Madness क्यों है, Wanda in the Darkhold होना चाहिए, क्योंकि आधे से ज़्यादा फुटेज तो wanda ही ले जा रही है। ऐसा नहीं कि wanda का स्क्रीन टाइम ज़्यादा है, हमारे डॉक्टर स्टीफन स्ट्रेंज भी मूवी फोकस करती है, उनका भी स्क्रीन टाइम काफ़ी अच्छा है, बट wanda को भी बहुत ज़्यादा स्क्रीन टाइम दे दिया है। जैसे कि तुमने ट्रेलर में देखा था कि wanda ही विलन की तरह लग रही थी, तो मूवी में कुछ अलग नहीं है और ये कोई स्पॉइलर नहीं है, wanda ही विलन होगी मूवी में, पर तुम्हें मूवी में काफ़ी ट्विस्ट भी देखने को मिलेंगे। अब अगर मूवी की और अच्छाई की बात करें तो भाई डायलॉग्स की बात कर लेते हैं। बहुत बढ़िया डायलॉग्स है मूवी में, ऐसे काफ़ी पॉइंट्स हैं जो तुम्हारे दिमाग में छप जाएंगे जब तुम थिएटर में बाहर निकलोगे, और अगर तुम दोस्तों के साथ देख के निकलो तुम उन्हें ज़रूर डिस्कस करोगे। कुछ सीन्स ऐसे हैं जो तुम्हारे दिमाग में रिपीट होंगे और तुम्हें सोचने पे मजबूर करेंगे कि भाई marvel का फ्यूचर क्या है, ये मूवी marvel cinematic universe को कहाँ ले गई है और आगे क्या क्या हो सकता है। तुम्हारे अंदर की क्यूरियोसिटी मल्टीवर्स को लेके काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगी। रही बात पी जी थर्टीन रेटिंग की, तो marvel ने इस मूवी में कुछ अलग किया है। वो जो बाउंड्री होती है ना पी जी थर्टीन के एंड वाली, कि बस वो आर रेटेड में घुसने ही वाले हैं, उस बाउंड्री को थोड़ा सा टच करके वापस आ गए। कुछ सीन्स ऐसे हैं जो तुम्हें देख के लगेगा कि भाई क्या मज़ा आ गया। वही सीन्स है जिसपे पूरा हॉल हूटिंग कर रहा होगा, सीटियाँ बज रही होंगी, तालियां ठुक रही होंगी। अब इतनी अच्छाई काफ़ी है, अब मूवी को थोड़ा क्रिटिसाइज भी कर लेते हैं। जो मेरा पर्सनल ओपिनियन है वो भी तुम लोग के आगे रख देते हैं। हो सकता है तुम मुझसे रिलेट कर पाओ, या फिर हो सकता है तुम्हारे व्यूज़ बिल्कुल अलग ही दिशा में जा रहे हैं। चिंता करने की जरूरत नहीं है, मैं तुम्हें कोई स्पॉइलर नहीं दूंगा, बट मैं तुम्हें थोड़ा ये मूवी के बारे में बता देना चाहता हूँ ताकि तुम ओवर हाइप ना रहो। देखो, मैंने मूवी का फर्स्ट डे सेकंड शो देखा था, दो दिन पहले ही स्क्रीनिंग हो गई थी हमारी नर्ड कम्युनिटी के लिए। तो मैं काफ़ी लोगों को फॉलो करता हूँ, जैसे कि comic verse, PJ explain, B N F T V, super super, मैंने इन लोगों के रिव्यूज़ देखे इनके सोशल मीडिया हैंडल्स पे, सबने मूवी की काफ़ी तारीफ़ करी। आशीष चंचलानी का एक ट्वीट भी आया जिसमें उन्होंने कहा कि ज़्यादा एक्सपेक्ट मत करना कैमियोज़ को, क्योंकि कैमियोस एक्सपेक्ट करके जा रहे हो तो डिसअपॉइंटेड होगे, और अगर प्लॉट स्टोरी लाइन के लिए जा रहे हो तो तुम्हें अच्छी लगेगी मूवी। वो कोई स्पॉइलर नहीं था हम लोगों के लिए, बट एक चेतावनी ज़रूर थी, और ये चेतावनी सब पे भारी पड़ी। ऐसा सुनने में आया कि मूवी में हॉरर एलिमेंट बहुत अच्छे से दिखाया गया है, बट मैं इस बात से थोड़ा अग्री नहीं करता हूँ। मुझे सिर्फ ऐसे दो तीन सीन्स लगे जिसमें इंसान हिल सा जाएगा देख के। तुम्हारे स्क्रीन पे अचानक से वो जो भूत नहीं फ्लैश हो जाते हैं, वैसा हॉरर एलिमेंट एक दो जगह पे है। बाकी मूवी में कुछ इतना भी हॉरर नहीं है। अगर तुम्हें लग रहा है कि मूवी बहुत ज़्यादा डार्क है तो ऐसा नहीं है, मूवी में हॉरर एलिमेंट बहुत लिमिटेड है। ये एक्सपेक्ट करके मत जाना कि मूवी में तुम्हें काफ़ी ज़्यादा हॉरर देखने को मिलेगा। और रही बात मेरी एक्सपेक्टेशंस की, मैंने भले वो ट्वीट ज़रूर पढ़ लिया कि मुझे एक्सपेक्ट नहीं करने कैमियोज, बट यार मूवी इतनी ज़्यादा ओवर हाइप हो चुकी थी, वो टॉम क्रूज का आयरन मैन होगा, गोस्ट राइडर होगा, ना जाने कहाँ कहाँ के superhero को इन लोगों ने प्रेडिक्ट कर दिया कि ये हमें इसमें दिखेंगे। तो ना चाहते हुए भी मेरी एक्सपेक्टेशंस यहाँ नहीं यहाँ पर थी। मैं थोड़ा कंट्रोल करके गया खुद को कि भैया स्टोरी लाइन हो सकता है बहुत ज़्यादा अच्छी हो तो चलो वही देख लेंगे अगर कैमियोज देखने को नहीं मिले। बट मैं कहीं ना कहीं डिसअपॉइंट हो ही गया, तुम लोग भी हुए होगे, बहुत लोग हुए। और जो मेन टॉपिक जो तुमने वीडियो के थंबनेल में देखा होगा कि was it worth the wait, तो मैं बिल्कुल अग्री नहीं करता। ये वर्थ द वेट नहीं थी। हम लोगों ने एक साल वेट किया इस मूवी के लिए कोविड की वजह से, बट इस मूवी में कुछ इतना भी मज़ा नहीं आया। मेरे हिसाब से डॉक्टर स्ट्रेंज वन ज़्यादा बेटर थी। हो सकता है तुम्हें ये वाली ज़्यादा अच्छी लगी हो, बट मुझे डॉक्टर स्ट्रेंज वन काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी थी इसके मुकाबले। I am D B पे दोनों की रेटिंग्स कुछ आसपास ही हैं, बट अगर उन रेटिंग्स को किनारे करें, अगर बात करें ऑडियंस की, तो मेरे जैसे कई लोग हैं जिन्हें ये मूवी मजबूर कर देती है कि हम इसे एवरेज और गुड के बीच में रेट करें। ये one of the best movies तो बिल्कुल भी नहीं थी। हाँ, ये कह सकते हैं कि ये marvel की बाकी मूवीज़ की तरह नहीं थी, इसमें कुछ अलग भी ट्राई किया है, पर फिर भी नहीं थी यार ये वर्थ द वेट. इसके अलावा america chavez जो कि एक नया कैरेक्टर था, इसी मूवी में इंट्रोड्यूस हुआ। मेरे हिसाब से उसकी कैरेक्टर आर्क कुछ ज़्यादा अच्छे से डेवलप नहीं की गई। हाँ, उसका ओरिजिन थोड़ा सा दिखाया गया, बट मैं पर्सनली चाहता था कि उसे थोड़ा और एक्सप्लोर किया जाए, वो मूवी में बिल्कुल नहीं हुआ। माइट भी इस कैरेक्टर को अलग से वेब सीरीज मिले या कोई मूवी मिले, उसमें हमें ये सब दिखे, बट इस मूवी में america chavez के कैरेक्टर को इतने अच्छे से डेवलप नहीं किया कि हम उससे रिलेट करने लग जाएं या हमारे अंदर की फ़ैन फीलिंग्स उस कैरेक्टर के लिए थोड़ी और बढ़ जाएं। अब मूवी की टाइम ड्यूरेशन की बात करें, तुमने कहीं ना कहीं तो ये पढ़ ही लिया होगा किसी इंस्टा पोस्ट पे या सोशल मीडिया पे कहीं ना कहीं तो सुन ही लिया होगा कि इस मूवी में 40 से 45 मिनट की फुटेज काटी गई है। मूवी की लेंथ कुछ ज़्यादा थी बट कम कर दी गई। इस बात ने मुझे काफ़ी डिसअपॉइंट किया। भाई मोस्ट ऑफ द ऑडियंस मांग रही थी थोड़ी और फुटेज, थोड़ी और मूवी। सबको यही लगा कि मूवी काफ़ी जल्दी ख़त्म हो गई। साथ ही साथ मुझे इसका प्लॉट थोड़ा थोड़ा प्रेडिक्टेबल लग रहा था। हाँ, मानता हूँ मूवी में काफ़ी अच्छे ट्विस्ट भी थे, बट एक टाइम बाद मुझे ऐसा लगने लगा कि यार मैं आगे की स्टोरी प्रेडिक्ट कर पा रहा हूँ। तो ये जो थोड़ी अच्छाई और क्रिटिसिज्म का जो घोल बनाया है हमने और ये review आपके सामने रखा है, अगर ये घोल आपको पसंद आया तो इसे लाइक करो, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करो जिन्होंने अभी तक मूवी नहीं देखी है, ताकि अगर वो बहुत ज़्यादा ओवर हाइप्ड हैं तो वो थोड़ा काम डाउन करें, अपनी एक्सपेक्टेशंस को लोअर डाउन करें और सिर्फ मूवी को प्लॉट के लिए एंजॉय करने जाएं, मूवी की डायरेक्शन को एंजॉय करें, बट मूवी में ज़्यादा कैमियोस एक्सपेक्ट ना करें। ऐसी और movie reviews, web series talks, informational shorts और एजुकेशनल वीडियोज़ के लिए तुम हमारे चैनल को Subscribe भी कर सकते हो। Boys of.